पिछले दो लेक्चर में हमने वर्क का कंसेप्ट पढ़ा था और लास्ट वाले में एनर्जी पढ़ा था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज के इस लेक्चर में हम लोग WORK ENERGY THEOREM पढ़ेंगे और उसके आगे जो चीज़ें हैं वो पढ़ेंगे। तो according to work energy theorem, जिसे हम डब्ल्यू ई टी से लिखते हैं, wait, work energy theorem, it state that, it state that the total work done, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्त, बता रहा हूँ आपको, ध्यान से समझो। The total work done on a body is equal to change in kinetic energy. हमको पता है, हम क्लास नाइन्थ से ही या छोटे क्लास से ही जानते हैं जो THEOREM होते हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे जो क्वेश्चंस होते हैं या उनके अप्रोच होते हैं उनको इजी बनाते हैं। तो ये भी THEOREM फिजिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैकेनिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Work energy theorem, it state that the total work done a body is equal to change in kinetic energy. It means कि W net, total work done, net work done is equal to change in kinetic energy, change in kinetic energy. बहुत ही इंपॉर्टेंट THEOREM है मैकेनिक्स का। मैक्सिमम क्वेश्चन जब हम जहाँ हमारा वर्क आ जाएगा, जहाँ हमारा एनर्जी आ जाएगा, उसके मैकेनिक्स के मैक्सिमम क्वेश्चन इस कंसेप्ट पे होते हैं, इस THEOREM पे होते हैं। क्योंकि हमें पता है कि वर्क डन जो होता है एनर्जी के बराबर होता है और ये भी पता है कि एनर्जी कंजर्व होती है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। न्यूमेरिकल में कंसेप्ट में बहुत तेज़ी से यूज होता है और है कुछ नहीं, W equal to delta K E, change in kinetic energy, net work done equal to change in kinetic energy. बस ये छोटा सा THEOREM इतना आसान बना देता है मैकेनिक्स की चीज़ों को कि आप समझ भी नहीं सकते हो। जब आप क्वेश्चन अप्लाई करोगे, क्वेश्चन पे करोगे, तब आपको पता चलेगा कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है फिजिक्स में। तो अभी हम इसके डेरिवेशन को देखते हुए चलते हैं और डेरिवेशन भी बहुत ईजी है। पहले ये क्या बोला, स्टेटमेंट क्या था कि the total work done on a body is equal to change in kinetic energy. किसी भी बॉडी पे हम जितना वर्क डन करेंगे वो काइनेटिक एनर्जी चेंज होने के बराबर होगा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होगा। डैट मीन्स कि W equal to K final minus K initial. अब डेरिवेशन वही करेंगे जो काइनेटिक एनर्जी का हमने किया था, वही डिटो डेरिवेशन है। एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास एम है, और ये we one velocity से मूव कर रहा था in the presence of force F, V one velocity से मूव कर रहा था। हमें पता है कि जो मोशन होता है उसके लिए एक्शन की ज़रूरत है, और जिस एक्शन की बात करते हैं हम फोर्स होता है। हमने इस बॉडी पे एफ फोर्स लगाया, under F force this body is moving with velocity V one. After time T, after time T its velocity become V two, its velocity become V two. कुछ देर बाद उसी फोर्स के अंदर इसकी वेलोसिटी we to हो जाती है, ठीक है, उसकी वेलोसिटी we to हो जाती है और ये हॉरिजॉन्टल सरफेस पे चलता है। ये हमारा हॉरिजॉन्टल सरफेस है, ठीक है। यानी कि जब हम इसकी डेरिवेशन की बात करेंगे हमारा फोर्स वही एफ है, ठीक। अब एक बॉडी है जिसका मास एम है, जब हम उस पर फोर्स एफ अप्लाई करते हैं तो, तो वो we one velocity से मूव करता है। जब हम टी टाइम बाद, after time T, T time के गैप के बाद उसकी वेलोसिटी we to हो जाती है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ आएगी हमारी कि हमें क्या करना है, तो हम वही करेंगे जो काइनेटिक एनर्जी में किए थे। इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, we one है, फाइनल वेलोसिटी क्या है, we to है, और ये एस डिस्प्लेसमेंट अगर करता है तो ओके, एस डिस्प्लेसमेंट, और एस क्या है, एस है। हमारा initial velocity V one, final velocity V two, और डिस्प्लेसमेंट कितना करता है, एस करता है, और ए हमें नहीं पता है, तो हम यूज करेंगे V square equal to U square plus two A S. यहाँ से जो हमारा ए आएगा वो आएगा फाइनल वेलोसिटी का स्क्वायर, डैट मीन्स कि we to का स्क्वायर माइनस वी वन का square divided by two S, ये आएगा हमारा एक्सेलरेशन। एक बॉडी था फोर्स एफ के अंदर, जब हमने उस पर एफ फोर्स अप्लाई किया था तो वो मूव कर रहा था, वो मूव कर रहा था we one velocity से, और आफ्टर टाइम टी उसकी वेलोसिटी we to हो जाती है। तो हमारा सबसे पहला काम था एक्सेलरेशन, तो हम फोर्स निकालेंगे, तो F equal to mass into acceleration. Force on body कितना होगा, mass into acceleration, that is F equal to mass तो हमें पता है, एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी आई है, we to का स्क्वायर माइनस वी वन का square upon two S. Okay, अगर हमें वर्क डन निकालना होगा कि वर्क डन ऑन बॉडी, ये सारी चीज़ें आप पहले पढ़ के आए हो, that is W equal to होता है F S cos theta, force into displacement. अब हमने फोर्स किधर लगाया है, इधर, डिस्प्लेसमेंट किधर हुआ है, इधर। इट मीन्स कि अलोंग फोर्स, ये फोर्स है एक्स एक्सिस के अलोंग, हमारा डिस्प्लेसमेंट भी किधर हुआ है, एक्स एक्सिस के अलोंग। इट मीन्स दैट कि जो हमारा फोर्स और डिस्प्लेसमेंट है उनके बीच में एंगल कितना है, जीरो डिग्री। डैट मीन्स कि कॉस जीरो, और कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है, वन। हमने फोर्स लगाया है अलोंग एक्स एक्सिस और जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो भी अलोंग एक्स एक्सिस हो रहा है। इट मीन्स कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल कितना बना, जीरो डिग्री, यानी कि W equal to F S। अब हम वैल्यू पुट करेंगे अगर, तो जो हमारा आएगा, जो हमारा आएगा वो आएगा W equal to F की वैल्यू हमारी आई है ये, F की वैल्यू m we to का स्क्वायर माइनस वी वन का square divided by two S और into displacement S, S S cut गया। अब बचा W, W इक्वल टू मैंने क्या किया, m मल्टीप्लाई कर दिया, M V two square minus M V one square divided by two. That means कि W equal to one by two M V two square minus one by two M V one square. This means कि W equal to K final minus K initial, kinetic energy final minus kinetic energy initial. और इसको करके बोल लो W equal to K two minus K one, और इसको करके बोल लो कि W equal to delta K, delta K, जो कि हमारा आ गया। हमारा WORK ENERGY THEOREM का स्टेटमेंट क्या था, it state that total work done a body is equal to change in kinetic energy. तो अगर हमें डेरिवेशन करना था तो हम इसको ऐसे कर लिए सीधे सीधे, हमारे एकेडमिक सिलेबस में यही यूज़ होता है, हम इसको basic mathematics that is differentiation use करके भी कर सकते हैं, डिफ्रेंसिएशन इंटीग्रेशन यूज करके भी इसका डेरिवेशन हो सकता है। आप लोग कभी ट्राई करिएगा, देखिएगा कि जो हमारा इंटीग्रेशन यूज करके जो हमने पढ़ा था कि W equal to F into D X D W equal to, इसको आप अप्लाई करके देखिएगा कि इसका डेरिवेशन आपको आ रहा है कि नहीं, आपको W equal to delta K E निकालने आ रहा है कि नहीं, आप इसको ट्राई करिएगा। अब यहाँ पे हमारा डेरिवेशन हो गया। तो अभी मैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, आपको प्रूफ के लिए भी कुछ नहीं करना था। जो हमने काइनेटिक एनर्जी का किया था उसमें जो फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जा रही थी काइनेटिक एनर्जी में, वहाँ पे फाइनल वेलोसिटी वी टू है, बाकी सारी प्रोसेस वही है। तो हमारा ये आया है that is W equal to K final minus K initial और W equal to K two minus K one. Work done जो होता है हमारा स्केलर क्वांटिटी होता है, इसलिए एनर्जी भी स्केलर क्वांटिटी ही होती है, आपको पहले से पता है। तो ये सारी चीज़ें थी। अब हम आगे बढ़ते हैं।
एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उम्मीद है कि ये क्लियर होगा आपको। अगर नहीं है तो ध्यान से देखो, इसमें कुछ नहीं है, ये क्लास नाइन्थ में भी है। अगर समझने की कोशिश करो तो क्लास नाइन्थ में भी है, कुछ नहीं है। हमें तो यहाँ तक तो आता ही था, उसके बाद मैंने ये कर दिया, कोई ऐसा स्टेप नहीं है जो नया है। अब हम पढ़ेंगे, ये हमारा हो गया WORK ENERGY THEOREM। हम लोग इस पे न्यूमेरिकल्स करेंगे, एक वीडियो में मैं न्यूमेरिकल अपलोड कर दूंगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है WORK ENERGY THEOREM, और करना कुछ नहीं है। Work, net work done equal to change in kinetic energy, total work done equal to change in kinetic energy. अब हम पढ़ेंगे principle of conservation of energy. सबसे पहले कि फिजिक्स में अगर आपकी थ्योरी क्लियर है, आपको कंसेप्ट पता है, तो आप न्यूमेरिकल कर सकते हो। क्यों? क्योंकि न्यूमेरिकल प्रैक्टिस का खेल है सारा। जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा न्यूमेरिकल बनाने आपको आएगा। तो सबसे पहले आपको थ्योरी पता होनी चाहिए। ये हम पढ़ रहे हैं principle of conservation of energy. हमें पता है कि conservation of energy क्या होता है। conservation of energy होता है energy can neither be created nor destroyed. Energy can neither be created nor destroyed, nor destroyed. It can be transferred. It can be transferred from one form to another. One form to another. हमें पता है कि एनर्जी जो होता है वो कभी ख़त्म नहीं होता है, ना बनाया जा सकता है। वो एनर्जी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफ़र होता है। Energy can neither be created nor destroyed, it can be transfer from one form to another. आप इसको क्लास नाइन्थ में भी पढ़ के आए हो होगे, सॉरी क्लास नाइन्थ में कह रहे हैं, क्लास टेंथ में सोर्स ऑफ एनर्जी चैप्टर में, सोर्स ऑफ एनर्जी चैप्टर में जहाँ बहुत वैरायटी के एनर्जी आपको पढ़ने को मिलते हैं, विंड एनर्जी था, विंड एनर्जी, टाइडल एनर्जी, जो भी जो भी सब था, न्यूक्लियर एनर्जी वगैरह वगैरह, बायोमास सब। तो एनर्जी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जाती है, वो कभी ख़त्म नहीं होती है, कभी बनती नहीं है। तो हम इसको कैसे प्रूव करेंगे? यहाँ पे हमारा क्या है, principle of conservation of energy. और हम जब मैकेनिक्स की बात कर रहे हैं तो हमने मैकेनिक्स में दो एनर्जी, एक एनर्जी पढ़ा है मैकेनिकल एनर्जी, और उस मैकेनिकल एनर्जी में दो एनर्जी आया था, काइनेटिक एनर्जी और potential energy. It means that कि हमको ये बोलना है कि काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल में कन्वर्ट, पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक में कन्वर्ट। इट मीन्स कि नेट एनर्जी जो है वो कंजर्व है।
जो हमारी नेट एनर्जी है वो कंजर्व है, ये हमको प्रूव करना है। तो स्टेटमेंट तो वही रहेगा, क्योंकि ये तो conservation of energy का स्टेटमेंट है कि एनर्जी कभी ख़त्म नहीं होती है ना बनती है, ये एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। It means कि कभी पोटेंशियल से काइनेटिक में जा रही है, काइनेटिक से पोटेंशियल में जा रही है, तो हम इसको कैसे दिखाएंगे? तो हमारे एनसीईआरटी में जो है हम उसको लेके चलते हैं और बहुत ही ईजी है, उसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही ईजी है। एक मिनट आप देखते जाइएगा बस ध्यान से, इतना आसान है कि आपको लिखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखो, एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास एम है और ये अर्थ सरफेस से हाइट एच पे है। एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास एम है और अर्थ सरफेस से हाइट ऑब्जेक्ट एच पे है। इस पे भी वही कर लो, वही ऑब्जेक्ट है एम जो कि हाइट एच पे है। अभी हम लोग इसको समझेंगे, कुछ नहीं करना है आपको, काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला बस पुट करना है। एम मास है और हाइट एच पे है। अब देखो इसको थोड़ा डॉटेड दिखाया जाएगा, हमको काम है इससे। पहले ये यहाँ पे था, एम मास का पहले डॉटेड मतलब कि पहले था। एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास एम है और हाइट एच है, अर्थ सरफेस से एच हाइट पे है, ठीक है, ग्राउंड से। तो ठीक, अब इस पॉइंट पे ये क्या करता है कि we not velocity से नीचे की तरफ मूव करना स्टार्ट करता है। एक ऑब्जेक्ट है जो मास एम का है और हाइट एच पे है, मीन्स that कि ये है, सपोज लो ये कैप है जो कि हाइट एच पे है और अब ये we not velocity से मूव करना स्टार्ट करता है, ठीक है। तो आपने देखा कि जो we not है, काइनेटिक एनर्जी जो है, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी वो तो वही है, बट उसकी जो हाइट है धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो हम इसमें तीन सिचुएशन लेंगे और देखेंगे कि जो हमारी एनर्जी आ रही है वो इक्वल आ रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे at the top most point, यहाँ पे टॉप मोस्ट पॉइंट पे जब वो अपना चलना स्टार्ट किया था तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी थी इसके पास, और वो कितनी थी, half M V naught square. जब वो at the top most point height H से जब वो चलना स्टार्ट किया, यानी कि वो मोशन करने लगा, और अगर वो मोशन कर रहा है it means that कि वहाँ पे काइनेटिक एनर्जी होगी। क्यों? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी का डेफिनेशन ही होता है एनर्जी ड्यू टू मोशन। अगर कहीं मोशन हो रहा है तो वहाँ काइनेटिक एनर्जी होगी। तो ये ऑब्जेक्ट जब we not velocity से मूव करना स्टार्ट करेगा तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी होगी यहाँ पे।
अब उसी time at the top most point अगर इसके पास हाइट है तो इसके पास पोटेंशियल एनर्जी भी होगी, that is M into G into H. क्यों? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है? Energy possessed by body by virtue of its position और स्टेट। किसी पोजीशन की वजह से ऑब्जेक्ट के पास जो एनर्जी होता है हम उसको पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। और ये अगर किसी हाइट एच पे है तो डेरिवेशन की बात करोगे तो फ्री बॉडी डायग्राम के अकॉर्डिंग ये एम जी है और हाइट कितना है इसका तो एच है, तो नेट वर्क डन कितना होगा एम जी एच, जो कि एक एनर्जी है। तो at the top most point, at the top most point यहाँ पे इसके पास काइनेटिक एनर्जी भी है, that is E one equal to K, K one plus P one बोल दो इसको, पोटेंशियल एनर्जी को पी वन, काइनेटिक एनर्जी को इसके लिए। तो हमारा नेट एनर्जी क्या आएगा, E one equal to one by two M V naught square plus M G H. ये आया हमारा पहले सिचुएशन के लिए कि जब ऑब्जेक्ट टॉप मोस्ट पॉइंट पे था, डैट इज हाइट एच पे था, तो हाइट वज-, हाइट की वजह से उसके पास पोटेंशियल एनर्जी बनी एम जी एच और वो वी नॉट वेलोसिटी से मूव किया, इट मीन्स कि वहाँ काइनेटिक एनर्जी बनी half M V naught square. अब ये ऑब्जेक्ट जो है आपका यहाँ आ जाता है, ये ऑब्जेक्ट पहले यहाँ था अब यहाँ आ जाता है। मान लो ये वाई डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, ये जो है हमारा वाई डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, ओके। अगर ये वाई डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया और स्टार्टिंग में इसकी वेलोसिटी वी नॉट थी और फाइनल वेलोसिटी इसकी वी वन बोल दो, तो क्या होगा? स्टार्टिंग में इसकी वेलोसिटी वी नॉट थी और फाइनल वेलोसिटी वी वन हो जाएगा, तो इस केस पे यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी कितना होगा? काइनेटिक एनर्जी जो होगा one by two M V one का square, one by two M V one का स्क्वायर, और इस पे पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा? Potential energy that is K, K two K one बोल दो, के टू। अब पी टू कितना होगा? तो अगर ये टोटल हाइट एच था तो और ये वाई डिस्टेंस चल लेता है तो बचा कितना ये एच माइनस वाई, यानी कि यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी जो होगा एम जी हाइट कितना H minus Y. Means that कि जब ये वाई डिस्टेंस नीचे गिर जाता है, जो मैंने कैप का दिखाया था आपको कि ये कैप अगर मैक्सिमम हाइट इतना है तो इसका इस पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, एम जी एच होगा। एंड अगर ये वी नॉट वेलोसिटी से मूव करता है तो इसकी काइनेटिक एनर्जी बनेगी that is half V naught square, पहले बनी थी half M V naught square. और जैसे जैसे ये ऑब्जेक्ट नीचे आएगा उसका हाइट कम होता जाएगा, तो इस पॉइंट के लिए पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, एम जी और उतना ही हाइट लेंगे जितना है, तो that is h minus y. Okay, अब देखो अब क्या करना है, अब इसको निकालना है आपको। तो करोगे क्या कि सबसे पहले हमें रिलेशन निकालना पड़ेगा, हमें रिलेशन निकालना पड़ेगा कि हम क्या करें। तो देखो हम बोल रहे हैं कि हमें पता है कि v one square equal to initial velocity v naught का square plus two g h होता है। ओके, we not. अब हाइट के जगह पे मैंने क्या किया कि अगर इसको मैं पुट करूं, सब कुछ अगर पुट करूं, it means कि मैं we one के जगह पे, इस we not square के जगह पे मैं इसको पुट कर सकता हूँ। बात समझ में आ रही है? मुझे बस ये यूज करना है, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। अब ई टू निकालो, that is K two plus P two, second kinetic energy at that point plus potential energy at that point. तो के टू की वैल्यू कितनी है, हाफ एम वी वन का square plus M g h minus m g y, यही है। अब क्या करो कि इस we one के जगह पे, इस we one के जगह पे ये रख दो, तो one by two m V one के जगह पे रखो we not का square plus two g h, ठीक है, टू जी एच, ओ सॉरी ये एच माइनस वाई होगा ना, हाइट, हाइट कितना चला इसके लिए, अब ये कैंसिल आउट हो जाएगा सब, एक सेकेंड बताता हूँ। ये हमारा E two equal to K two plus P two बना कि नहीं बना। अब ये जो ये इक्वेशन लगा रहे हैं हम, ये इक्वेशन कितनी दूर के लिए लगा रहे हैं, ये हमारा लाइन था, ऑब्जेक्ट यहाँ पहुँच गया, इतने के लिए लगा रहे हैं, तो ये हमारा वाई बना। इनिशियल वेलोसिटी we not थी यहाँ पे, जो कि we not है, ठीक। फाइनल वेलोसिटी यहाँ पे क्या होती है, we one होती है, और ये कितना डिस्टेंस चला तो वाई चला, तो v v one square equal to V naught का square plus two g y. अब we one के जगह पे ये रख देना था, half m V naught square plus, एक सेकेंड, के टू की value half m V one square, one by two m V one square plus P two की value m g h minus m g y. अब देखो, अब one by two m V one के जगह पे हम रखेंगे we not का square plus two g y and हमारा ये माइनस एम जी वाई, ये पुट किए। अब देखो One by two m V naught का स्क्वायर और टू से टू कैंसिल आउट हो गया, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, मतलब कि m g y minus m g y plus m g h, ये ये कट गया। इट मीन्स दैट कि ई टू जो आया वो भी किसके बराबर आएगा, half m V naught square plus m g y के बराबर, एम जी एच के बराबर। डैट मीन्स कि अभी तक हमने ये देख लिया कि E one equal to E two, अभी तक मैंने ये देख लिया। हमने इस सिचुएशन में क्या किया कि अगर वो ऑब्जेक्ट हाइट वाई चल लेता है तो वहाँ पे उसकी वेलोसिटी वी वन हो जाती है। मान लेते हैं कि उसकी फाइनल वेलोसिटी वी वन है, और जब वहाँ पे उस हाइट के लिए मैं काइनेटिक एनर्जी निकालना चाहूँगा तो that is half m V one square. तो वी वन में पहले रिलेशन क्या होगा ये देखना था, तो पहले इनिशियल वेलोसिटी वी नॉट थी, बाद में वी वन हो जाती है, इक्वेशन में पुट कर दो। ये एस कैसे हुआ, ये इतना चल के आया, यही हमारा एस है, ठीक है, डैट इज वाई. तो मैंने इसको पुट किया, फिर फॉर्मूले में पुट किया, आंसर आ गया। अब देखो अगर ये थर्ड केस में ऑब्जेक्ट यहाँ आ गया, अगर ये थर्ड केस में ऑब्जेक्ट यहाँ आ गया, ओके, तो इसकी वेलोसिटी पहले वी नॉट थी, बाद में क्या हो जाती है वी वन वी टू हो जाती है एट द टॉप, मतलब बॉटम पॉइंट, सबसे नीचे इसकी वेलोसिटी वी टू हो जाती है। तो पहले अगर हम काइनेटिक इस पे बात करेंगे कि काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, तो बोलोगे sir half m V two square होगा, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, half m V two square. इसका पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, तो बोलोगे sir P three equal to m g h. अब यहाँ पे तो कोई हाइट है नहीं, यहाँ पे कोई हाइट है तो पोटेंशियल एनर्जी तो यहाँ जीरो हो जाएगा, बट अभी पुट करते हैं तो ई थ्री इक्वल टू होगा हमारा K three plus P three. Net energy, potential energy plus kinetic energy, net energy मतलब potential energy plus kinetic energy. अब के थ्री की जब बात हो रही थी तो के थ्री का फॉर्मूला था one by two m V two का square plus P three, P three P three P three that is m g h, और यहाँ हाइट क्या है जीरो, डैट मीन्स कि पी थ्री जीरो होगा। अब बच्चा कि वी टू के जगह पे हम क्या रखेंगे, इनिशियल वेलोसिटी वी वन थी that is equal to u, final velocity क्या हुई, जो हमारी फाइनल वेलोसिटी है वो वी टू हो गई, ओके। एंड हाइट कितना चला, एस कितना चला, एच के बराबर। तो जब हमने पुट किया तो बोला अगर थर्ड इक्वेशन फिर लगाएंगे डैट इज होगा कि हमारा वी टू का square equal to V naught का square plus two g h, यही होगा।
अगर इसके लिए रिलेशन निकालेंगे, this implies E three equal to one by two M V naught square के जगह पे रख दो, वी, वी टू स्क्वायर के जगह पे V naught square plus two G H. अब इसको सॉल्व करो, E three equal to one by two M V naught square plus M G H, वही आया जो पहले आया था, half M V naught square plus M G H, हम half M V naught square plus M G H, ये एम जी एच है, half M, half M V naught square plus M G H. It means कि तीनों जो एनर्जी है इक्वल आ रही है, that is E one equal to E two equal to E three. ये हमारा principle of conservation of energy था। करना कुछ नहीं था, एक ऑब्जेक्ट को सबसे टॉप मोस्ट पॉइंट पे रखना था, तो टॉप मोस्ट पॉइंट पे उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, एम जी एच होगी। जब वो वी नॉट वेलोसिटी से मूव करना स्टार्ट करता है तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, half M V naught square, total energy kinetic plus potential जोड़ दिए। वो ऑब्जेक्ट इस डिस्टेंस या वाई डिस्टेंस ट्रेवल कर लेता है तो उसकी वेलोसिटी वी वन हो जाती है। तो फाइनल वेलोसिटी उस केस में तो कहोगे कि इस पॉइंट पे kinetic energy half M V one square, potential energy M G H, ये वाला एच लेंगे तो that is M G H minus Y. तो अब हमें पुट करना था कि वी वन में और we not में क्या रिलेशन है, तो थर्ड इक्वेशन यूज किए तो हमारा वी वन का स्क्वायर क्या आया, V naught square plus two G Y. क्यों? क्योंकि इसने वाई डिस्टेंस चला था। जब हमने पुट किया तो कि ई टू कितना आया, half M V naught square plus M G H. जब वो ग्राउंड पे आ गया, सबसे नीचे आ गया, तो हाइट वहाँ पे कोई नहीं होगा, इसलिए पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगा, बचा काइनेटिक एनर्जी। तो we to और we not में रिलेशन निकालना था, तो we to और we not में रिलेशन ये आया कि initial velocity V naught square थी, फाइनल वेलोसिटी वी टू होती है, तो और हाइट कितना चलता है, एच चलता है, तो थर्ड इक्वेशन से ये आ गया, इसको हमने पुट किया तो हमारा ये आया। डैट मीन्स कि E one equal to equal E two equal to E three, हमारा कंजर्वे-, conservation of energy proof हो गया यहाँ पे कि एनर्जी कभी ख़त्म नहीं होती है, वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफ़र होती है। यहाँ पे जो टोटल पोटेंशियल एनर्जी था काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुआ, यहाँ दोनों अंडर प्रोसेस था, नेट एनर्जी ये आया। सारा खेल समझ में आ रहा है ना, सारा खेल समझने का है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी आज के लेक्चर में जो भी हम पढ़े हैं work energy theorem या ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत। क्यों? क्योंकि आपको कहीं ना कहीं यूज कराएगा, आपको बस इसको समझना है, इसमें कुछ नहीं करना है। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला याद रखना है, half M V square, potential energy का एम जी एच। तो पोटेंशियल एनर्जी में हाइट पता होना चाहिए, काइनेटिक एनर्जी में वेलोसिटी पता होना चाहिए। तो इस पॉइंट पे वेलोसिटी कितनी है तो वी वन है, हाइट कितना चला है तो H minus one, H minus Y, तो M G H minus Y, सारा समझने का है बस। तो रिक्वेस्ट यही करूँगा कि work energy theorem का डेरिवेशन और प्रिंसिपल ऑफ कंजर्वेशन का डेरिवेशन आप वीडियो के साथ साथ ही कर लीजिएगा ताकि आपको क्लियर होगा। और एक चीज़ हम पढ़ते हैं अब, ये हमारा चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है मैकेनिक्स का। जो अब बात ये आती है कि laws of motion, work energy हम जो पढ़ के आए हैं, लॉज ऑफ मोशन और work energy दोनों मिला के क्वेश्चन पूछा जाता है, फ्रिक्शन वगैरह सब मिला के हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी तक जो हम फोर्थ और फिफ्थ चैप्टर पढ़े हैं उसको मिला के क्वेश्चन पूछा जाता है। अब हम पढ़ेंगे, ये तो हो गया ना हमारा। देखो ध्यान से वीडियो देखना आपकी मेहनत है, और एक बार देख लोगे तो डेरिवेशन खुद से कर लोगे, क्योंकि फॉर्मूले में बस वैल्यू पुट करना है और कुछ नहीं करना है। अब हमारा है conservative force और एक हमारा है non conservative force. Non conservative force बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी समझने के लिए। conservative, ध्यान से डेफिनेशन सुनो। The force, conservative force क्या बोलेंगे आप? सम, conservative मतलब क्या होता है? कंजर्व होना। conservative मतलब क्या होता है? कंजर्व होना। और non conservative मतलब क्या होता है कि कंजर्व ना होना, ठीक है। तो इसके लिए बोलेंगे कि forces are said to be conservative in nature. इसके लिए क्या बोलेंगे कि forces are said to be conservative in nature if work done against the force conserved in the body in the form of potential energy. It means कि वर्क डन अगर कंजर्व होता है, it means कि एनर्जी कंजर्व होता है। अगर वर्क डन कंजर्व होता है और किसके फॉर्म में, conserved in the body, in the body in the form of potential energy. Conservative force वो फोर्स होते हैं जिसके अगेंस्ट हम अगर काम करते हैं तो वो स्टोर हो जाता है बॉडी में, वो कंजर्व हो जाता है in the form of potential energy. Example gravitational potential energy, all central forces, gravitational force, central force, सारी चीज़ें। और ये अगर इसकी प्रॉपर्टी की बात करोगे तो पहली तो प्रॉपर्टी यही हो गई कि इसके अगेंस्ट जो भी वर्क डन करेंगे वो बॉडी में कंजर्व हो जाएगा और पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाएगा। Conserved in the body and, and store in the form of potential energy. वो सारे फोर्स, conservative force मतलब क्या हो, कंजर्व हो जाना। वो सारे फोर्स जिसके अगेंस्ट अगर हम काम करते हैं तो वो बॉडी में कंजर्व हो जाता है और पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाता है, तो हम उसको conservative force बोलेंगे। एग्जाम्पल हमारा central force, all the central force, gravitational force भी हमारा conservative है। अब एक प्रॉपर्टी ये हो गई, दूसरी प्रॉपर्टी कि ये जो होता है पाथ इंडिपेंडेंट होता है। पाथ इंडिपेंडेंट मीन्स कि आप काम कैसे कर रहे हो इसको कोई मतलब नहीं है। आप काम कैसे कर रहे हो, जैसे मुझे यहाँ से यहाँ जाना है तो मैं सीधे भी जा सकता हूँ, यहाँ घूमते घूमते भी जा सकता हूँ, ऐसे कैसे भी जा सकता हूँ। इट मीन्स कि इसको बस इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन से मतलब है। conservative force को इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन से मतलब है, बाकी किसी से मतलब नहीं है। इसलिए कहा जाता है कि जो conservative force होते हैं वो पाथ इंडिपेंडेंट होते हैं, वो रास्ते पर डिपेंड नहीं करते हैं, उनको काम होने से मतलब है, आप काम कैसे कर रहे हो इससे कोई मतलब नहीं है। एग्जाम्पल के लिए आप देखो, और जो एग्जाम्पल हम लोग करेंगे वो बहुत फेमिलियर है, बहुत ईजी है। देखो ये हाइट एच है, ठीक, इसका हाइट एच वन है, इसका हाइट एच टू है और इसका हाइट एच थ्री है। ये इसका स्टेयर का height H one, H two, H three. हमें किसी ऑब्जेक्ट को, किसी ऑब्जेक्ट के मास एम के ऑब्जेक्ट को मान लो हाइट एच है उस छत पे ले जाना है, ठीक है, तो या तो मैं यहाँ से सीधे सीधे चला जाऊँ, यहाँ पहुँच जाऊँ, तो पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, एम जी एच, ठीक है। किसी स्टोन को मुझे यहाँ से यहाँ ले जाना है तो मुझे एनर्जी प्रोवाइड करनी होगी, अगर हाइट है इट मीन्स की पोटेंशियल एनर्जी, तो एम जी एच। अब दूसरा ऑप्शन है कि उसी को मैं इसके पहले यहाँ ले जाके रोक दूँ, पहले यहाँ ले जाके रोक दूँ तो क्या होगा, एम जी एच वन। फिर यहाँ ले जाके इस पे रोक दूँ तो क्या होगा, एम जी एच टू। फिर यहाँ इसको ले जाके रोक दूँ तो क्या होगा, एम जी एच थ्री। और एम जी सब में कॉमन है, H one plus H two plus H three equal to M G H. क्यों? क्योंकि H one plus H two plus H three किसके बराबर है, एच के बराबर। तो ये conservative है कि आप यहाँ से सीधे यहाँ पहुँचो या जैसे मन वैसे पहुँचो, हमें कोई मतलब नहीं है। हमें conservative है, हम रास्तों पे डिपेंड नहीं करते हैं, वी आर पाथ इंडिपेंडेंट. हम पाथ इंडिपेंडेंट होते हैं, हम पाथ पे डिपेंड नहीं करते हैं, ठीक है। तीसरा हमारा क्या है कि इसमें कोई भी ऐसा फोर्स नहीं होता है डिसिपेटेड फोर्स जो एनर्जी लूज करे। इट मीन्स कि यहाँ फ्रिक्शन वगैरह कुछ नहीं होता है, ना यहाँ फ्रिक्शन होता है, ना यहाँ साउंड एनर्जी निकलती है, ना यहाँ हीट एनर्जी निकलती है इस फोर्स की वजह से, conservative force की वजह से। ओके, इसका जस्ट अपोजिट है non conservative. अगर हम non conserve-, non conservative force वो फोर्स होंगे जिसके अगेंस्ट अगर हम काम करते हैं तो वो एनर्जी कंजर्व नहीं होगी, पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर नहीं होगी। Just opposite of Just opposite of conservative force, ठीक है। दूसरा पाथ डिपेंडेंट इन होता है, ये, ये पाथ डिपेंडेंट होता है, ये पाथ पे डिपेंड करता है। तीसरा, इसमें sound energy, sound energy, heat energy सब निकलती है, मतलब फालतू की जितनी चीज़ें हैं वो उसमें होती हैं। हमारा इसमें efficiency बोल सकते हो हंड्रेड परसेंट होता है, हम जितना देते हैं उतना हमें मिल जाता है, लेकिन इसमें नहीं मिलता है। इसमें फ्रिक्शन फोर्स वगैरह वगैरह आ जाता है तो हमारी एनर्जी लूज लॉस हो जाता है उसमें, non conservative में। तो conservative में क्या होता है, वो सारे फोर्स जिसके अगेंस्ट अगर हम काम करते हैं तो एनर्जी कंजर्व हो जाती है, पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाती है। ये पाथ इंडिपेंडेंट होता है, इसमें डिसिपेटेड एनर्जी नहीं निकलती है। It means कि साउंड एनर्जी, हीट एनर्जी, फालतू की जितनी एनर्जी है वो इसमें नहीं एनर-, निकलती हैं। मीन्स that कि हम जितना देते हैं उतना हमें मिल जाता है। इसमें इसका जस्ट अपोजिट होता है। इसका एग्जाम्पल मैंने पोटेंशियल एनर्जी के लिया कि अगर मुझे यहाँ से यहाँ जाना होगा तो एम जी एच होगा या ऐसे जाओ, जैसे मन वैसे जाओ, आंसर वही आता है। अब एक चीज़ हमारा इस चैप्टर में दो चीज़ और बची है हमारी, power, efficiency and collision. तो power बहुत छोटा है तो इसी में ले लेता हूँ आप। और हमने इसमें कुछ बड़ा नहीं पढ़ा है, इस वीडियो में हमने कुछ बड़ा नहीं पढ़ा है। हमने work energy theorem पढ़ा है सबसे पहले, और उसके बाद work energy theorem के बाद हमने क्या पढ़ा, principle of conservation of energy पढ़ा, और उसके बाद हमने conservative और non conservative पढ़ा। बस तीन चीज़ पढ़ा। power से आप पहले से वाकिफ हो, तो ये होता है rate of doing work by a body with respect to time, with respect to time. Power जिसे आप क्षमता कहते हो, it means कि power equal to work done upon time. और ये आप टेंथ में इलेक्ट्रिसिटी में भी पढ़ के आए हो, बस वहाँ पे इलेक्ट्रिक power होता था, यहाँ पे मैकेनिकल power है, यहाँ पे मैकेनिकल power है। अब मैं बोलूँ तो क्या होगा, P equal to W by T, यही होगा, P equal to W by T, rate of doing work by a body. अब यहाँ से अगर हमें निकालना होगा इंस्टेंटेनियस power, that is जो हम पढ़ के आए हैं पहले से, कि किसी भी इंस्टेंट पे अगर हमें power निकालना होता है, किसी भी इंस्टेंट पे, तो हम जैसे हम वेलोसिटी पढ़ के आए थे कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होता है, velocity at any instant. And अगर हमें बात करना हो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, तो हम बोलते हैं acceleration at any instant is known as instantaneous acceleration. वैसे ही हमारा power है तो टोटल वर्क डन, तो ये वर्क डन है। अब अगर इसको हम इंस्टेंटेनियस में बनाना चाहें तो हम इसको बोल सकते हैं कि P equal to delta W upon delta T, total work done upon total time. यही हुआ total work done upon total time. अगर इंस्टेंटेनियस बनाना होता था तो आपको याद होगा कि P equal to limit delta T tends to zero delta W upon delta T. This implies P equal to D W upon D T. ये हमारा क्या है, इंस्टेंटेनियस power, इंस्टेंटेनियस power. ये आप power पहले ही पढ़ के आए हो क्लास टेंथ में भी, बस वहाँ पे इलेक्ट्रिकल power बोलते थे, यहाँ पे मैकेनिकल power बोलते थे। power का फॉर्मूला जनरल वही होता है, वर्क डन अपॉन टाइम। तो total work done upon total time. हमें इंस्टेंटेनियस बनाना था तो हमने डेल्टा टी को जीरो टेंस करा दिया, मैंने ये बताया भी है पहले। तो P, P equal to D W upon D T instantaneous power आ गया। जब हमें power पता चल गया तो हम अब फार्मूला यूज कर सकते हैं। अब और कुछ करना चाहते हो इसके साथ तो कर दो। P equal to D W को क्या लिख सकते हो, एफ इंटू डी एस लिख सकते हो, अपॉन डी टी लिख सकते हो। डी डब्ल्यू को क्या लिख सकते हो, डी डब्ल्यू इक्वल टू, पढ़ के आए हो छोटा work done equal to force into छोटा डिस्प्लेसमेंट, तो आप पुट, पुट कर दिए तो हमारा power क्या बना, force into velocity. P equal to force into velocity. क्यों? क्योंकि rate of change of position क्या होता है, वेलोसिटी होता है। एक नया फॉर्मूला मिल गया। power की यूनिट क्या होती है, power की यूनिट क्या होती है, वाट होती है। वाट नहीं पता है सर, छोड़िए, जहन्नुम में जाए power की यूनिट। न्यूटन मीटर पर सेकेंड होती है, ये बोल दो, जो बोलना है वो बोल दो, power तो power होता है। अब एक चीज़ हमारा efficiency है, अब लास्ट है efficiency, इसको देखते हुए चलते हैं। efficiency इससे रिलेटेड है। जैसे हम बोलते हैं कि हमारी efficiency क्या है, हम कितना efficiency है हमारी बॉडी की, हम क्या कर सकते हैं, मीन्स that. और इस पे छोटे-छोटे न्यूमेरिकल बनते हैं, कोई फालतू नहीं है ये। efficiency. अब efficiency क्या होता है, it is the ratio of power output and upon and power input. Power output, it is the ratio of power output, power output to power input. It is the ratio of power output to power input. ठीक है, फार्मूला बोलो तो बोलते हैं efficiency ईटा इक्वल टू, इसको बोलते हैं ईटा, ईटा आप पहले पढ़े भी होंगे, eta equal to P output power output upon power input, इसको बोलते हैं efficiency. आप इसको और क्या बोल सकते हो, जब आपने power का फॉर्मूला पढ़ा कि power इक्वल टू होता है W by T, W by T यही होता है। अगर आप इसमें पुट कर दोगे कि power equal to work done output and work power work done upon time कर दो और उसके बाद work done input upon time, तो टी टी तो कट गया। It means that कि power का और फार्मूला डिफिनेशन क्या बनेगा, power का और डेफिनेशन क्या बनेगा, it is the ratio of work output to work input. हमने power क्या होता है कि हमें आउटपुट कितना मिला और हमने उसको इनपुट कितना दिया था, उन दोनों के रेशियो को efficiency बोलते हैं, efficiency. तो हमने क्या किया कि बोला कि it is the ratio of power output to power input. ठीक है, आपको हो सकता है power दिया हो कि हमने अगर किसी को इनपुट power इतना दिया और आउटपुट power इतना दिया तो efficiency कितनी होगी। अगर किसी बॉडी की efficiency इतनी है, उसका इनपुट power इतना है तो power, power आउटपुट कितना होगा। तो हमें power नहीं पता, हमें वर्क डन पता है। तो अगर हम इसमें पुट कर दें, अगर हमें पुट कर दें इसमें फॉर्मूले में, तो टी टी तो कैंसिल आउट हो जाएगा। It means को हम इसको बोल सकते हैं कि it is the ratio of work out and work out to work in. हमने कितना वर्क किया और हमें कितना वर्क मिला, इसके रेशियो को भी हम क्या कह सकते हैं, efficiency कह सकते हैं। यहाँ से सीधे सीधे हमें पता है कि वर्क इक्वल टू energy होता है, तो हम ये भी कह सकते हैं कि it is the ratio of energy output, energy out to energy given. हम किसी को कितनी energy दी है और हमें कितनी energy मिली, उसके रेशियो को हम बोल सकते हैं। It means कि बोलो कि eta equal to W out upon W in. Work, W in मतलब कि वर्क देना और वर्क डब्ल्यू आउट मतलब वर्क लेना। और बोल दो कि eta equal to E out, energy out upon energy in. कुछ भी बोल सकते हो। क्यों? क्योंकि यहाँ से रिलेटेड है सब। क्यों? क्योंकि जो power होता है डब्ल्यू बाई टी होता है और जो power होता है वो ई बाई टी भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि work done equal to energy होता है। वहाँ से पुट कर देना। अब अगर परसेंटेज efficiency निकालनी होगी तो इसमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना, हमारी परसेंटेज efficiency आ जाएगी।
Percentage efficiency equal to क्या होगा, P output upon P input into hundred हो गया। तो इस पे बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चन बनते हैं, बहुत छोटे-छोटे बनते हैं, सीधे वैल्यू पुट करना रहता है, या तो आपको वर्क के फॉर्म में देगा या एनर्जी के या power के फॉर्म में। तो हमें कितना मिला और हमने कितना दिया था, उन दोनों का रेशियो लो लोगे तो efficiency मिल जाएगा। और ये जनरल टर्म है कि वर्क इक्वल टू एनर्जी होता है, इसलिए मैंने इसको बोल दिया, बाकी पुट करोगे तो कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारा एक टॉपिक इस चैप्टर में बचा है कोलिजन, जो कि हम लोग नेक्स्ट क्लास में उसको करेंगे कोलिजन को। दोस्त देखो ध्यान से बता रहा हूँ, एक बार और मोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, as a as a teacher, as a well wisher, बस इतना कहूँगा कि आपके पास इलेवेंथ में टाइम होता है कि आप चीज़ों को समझ के अपने माइंड को स्ट्रांग बना सको, अपने सब्जेक्ट को पकड़ सको, ताकि आप ट्वेल्थ में अगर यही फ्लो बना रहेगा तो आप अच्छा करोगे, बहुत अच्छा करोगे। तो जो स्टडी का फ्लो है उसको मेंटेन करके रखो। इसमें बहुत सारे बच्चे होंगे जो 90% से ऊपर लाए हैं, तो अगर वो नहीं पढ़ रहे होंगे तो ये तो बहुत बुरी बात है, अगर पढ़ रहे हैं तो अच्छी बात है। कोई भी बच्चा टेंथ को छोड़ दो पीछे, टेंथ का सर्टिफिकेट आपके पास आ गया, रिजल्ट आ गया, उसको अब वहीं होल्ड कर दो। अब आपकी जो जर्नी है ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड यहाँ से शुरू होती है। अभी मैं जितना यहाँ पे दे देता हूँ वो एकेडमिक पे बहुत है, एकेडमिक लेवल के लिए बहुत है। और यही सारे कंसेप्ट जो हैं कंपटीशन में भी यूज होते हैं, बस हमारे पास टाइम कम होता है कि हम कॉम्पिटिटिव क्वेश्चन इस पे अपलोड नहीं कर पाते हैं। तो आप मेहनत करो, आपके पास क्लास इलेवेंथ में टाइम है खुद को स्ट्रांग बनाने के लिए, अपने सब्जेक्ट को स्ट्रांग बनाने के लिए, तो प्लीज़ मेहनत करो। आपका मेहनत का एक भी जर्रा भी जाया नहीं जाएगा। आप जितनी मेहनत करोगे उतना आपको मिलेगा, ऊपर वाला आपको ज़रूर देगा। ओके, तो ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए, इस वीडियो को देख लीजिएगा अच्छे से। कुछ नहीं पढ़ा हमने, work energy theorem पढ़ा, that is W equal to delta K E. फिर उसके बाद हमने principle of conservation of energy पढ़ा, फिर conservative non conservative, फिर power. चार चीज़ बस हमने पढ़ी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वाला लेक्चर है क्योंकि इस पे से छोटे-छोटे क्वेश्चन बनते हैं और अगर कंसेप्ट नहीं पता है तो गलत हो जाता है। power ध्यान रखना कि आउटपुट अपॉन इनपुट, हमें मिला कितना, हमने दिया कितना था, इन दोनों के रेशियो को efficiency बोलते हैं। तो प्लीज़ यार हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। Best of luck, good luck for your future. Thanks for watching.